श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Radha ashtami पर राधा जी की पूजा कैसे करें, उनका जन्म कैसे कराएं, Radha ashtami का व्रत कैसे करें, उन्हें भोग क्या लगाएं, इन सभी की जानकारी हम आज की वीडियो के माध्यम से जानेंगे। भगवान श्री कृष्ण की प्रिया राधा रानी का जन्म उत्सव भादो महीने की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है, यानी श्री कृष्ण जन्म उत्सव के पंद्रह दिन बाद Radha ashtami का पर्व आता है।
यानी
श्री कृष्ण जन्माष्टमी की तरह Radha ashtami का पर्व मथुरा, वृंदावन और बरसाने में धूमधाम से मनाया जाता है। राधा रानी श्री कृष्ण की आराध्या है, इसलिए कहा जाता है कि राधा नाम जपने से श्री कृष्ण शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। तो ऐसे में आइए जानते हैं कि Radha ashtami की सरल पूजा विधि क्या है, इसका महत्व क्या है और इस दिन हम राधा जी की कृपा कैसे प्राप्त कर सकते हैं। पंचांग के अनुसार भादो माह की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि की शुरुआत सितंबर 2023 को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट पर हो रहा है।
बाईस
अगले दिन 23 सितंबर 2023 को बारह बजकर सत्रह मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। उदय तिथि के अनुसार Radha ashtami का पर्व 23 सितंबर को है। इस दिन राधा रानी का पूजा दोपहर 12 बजे में किया जाता है। 23 सितंबर को Radha ashtami वाले दिन राधा रानी की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर एक मिनट से एक बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा।
एक
यदि आपके घर में राधा रानी है तो बड़ी अच्छी बात है, यदि नहीं है तो अपने घर में विराजमान लड्डू गोपाल को ही राधा रानी का स्वरूप दे सकते हैं। और यदि आप राधा रानी को लाने के बारे में सोच रहे हैं तो Radha ashtami से अच्छा दिन कोई और हो ही नहीं सकता है। आज के दिन आप उनकी स्थापना जरूर करें। अब आइए जानते हैं कि हमें राधा जी का जन्म कैसे कराना है। लड्डू गोपाल का जन्म तो हम खीरे से कराते हैं और रात के 12 बजे, और Radha ashtami के दिन राधा जी की जो पूजा होती है 12 बजे, हमें उनका जन्म नहीं कराना होता है क्योंकि राधा जी का प्राकट्य कमल पुष्प से हुआ था। इसलिए हो सके तो आज के दिन राधा जी को कमल का पुष्प जरूर अर्पित करें। अब आइए जानते हैं Radha ashtami की सरल पूजा विधि क्या है। यहाँ पर मैंने अपने लड्डू गोपाल को ही राधा जी का स्वरूप देकर Radha ashtami की पूजा करूंगी। Radha ashtami के दिन सुबह जल्दी उठ जाएं, स्नान आदि करने के बाद पूजा की तैयारी करें। ये पूजा आप अपने घर की मंदिर में भी कर सकते हैं या अलग से चौकी पर भी कर सकते हैं। सबसे पहले राधा रानी को हम शुद्ध जल से स्नान कराएंगे और उसके बाद पंचामृत से अभिषेक करेंगे। उसके बाद हम पुनः शुद्ध जल से स्नान कराकर उनको अच्छी तरह से साफ कर देंगे। Radha ashtami का व्रत तीन प्रकार से आप कर सकते हैं। पहला, आप पूरे दिन व्रत रह के दूसरे दिन पारण करें। दूसरा, अपने घर की मंदिर में जहां आपको Radha ashtami का पूजन करना हो वहां कलश की स्थापना कर देंगे। इसके बाद आप व्रत का संकल्प लेंगे। दोपहर 12 बजे राधा रानी का जन्म होता है। पूजा, भोग, आरती करने के बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। हम अपनी अब लाडो का इत्र से अच्छी तरह से मालिश करेंगे। तीसरा विधि यह होता है कि आप पूजन करने के बाद शाम को आप तारों को अर्घ देकर आप अपना यह व्रत खोल सकते हैं। जो विधि आपको आसान लगे उस विधि से आप Radha ashtami का व्रत कर सकते हैं।
और उनका सुंदर हम श्रृंगार कर देंगे। श्रृंगार के बाद हमारी राधा रानी तैयार हो गई हैं।
पूरा श्रृंगार होने के बाद हम अपनी राधा रानी के हाथों में मेहंदी लगाएंगे और उनके केसों को अच्छी तरह से झाड़ते हुए उनका शीशे में मुख दर्शन कराएंगे। जो लोग जन्माष्टमी का व्रत करते हैं, अगर वह Radha ashtami का व्रत नहीं करते हैं तो उनका व्रत अधूरा माना जाता है, उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है। तो आप कृष्ण जन्माष्टमी की तरह Radha ashtami भी धूमधाम से मनाएं। अब यहाँ पर राधा रानी का सुंदर श्रृंगार हो गया है। अगर हो सके तो आप उनको नीले रंग का वस्त्र जरूर पहनाएं, क्योंकि नीला रंग राधा रानी को अति प्रिय है।
तो अब
अब हम अपनी पूजा को शुरू करते हैं। जिस स्थान पे आपको पूजा करना है उस स्थान पर अच्छे से साफ करके वहाँ एक चौकी बिछा दे और उस पर लाल या पीला वस्त्र बिछा दे। सुपारी के रूप में मैंने यहाँ गणेश जी को विराजमान किया है।
सबसे
सबसे पहले राधा रानी को विराजमान करके उसके बाद हम कलश की स्थापना करेंगे।
सर्वप्रथम
प्रथम अष्टदल कमल बनाकर उसमें मैंने अपने कलश को रखा है, जिसमें मैंने गंगा जल और जल डाला है। एक सिक्का, लौंग, इलायची, पुष्प डालकर पंच पल्लो रखा और ऊपर से मैंने अक्षत की कटोरी रखकर अपने दीप को रखा। धूप को प्रज्वलित करके हम पूजा को शुरू करेंगे। अब हम सभी पर पुष्प से जल का छींटा करेंगे और जल का छींटा करने के बाद हम सभी को
कुमकुम से तिलक लगाएंगे।
पंच पल्लों पर भी हम तिलक लगाएंगे। इसके बाद हम सभी को पुष्प समर्पित करेंगे। जिस घर में नित्य राधा रानी की पूजा सेवा होती है, उनका नाम जप किया जाता है, भजन कीर्तन किया जाता है, उस घर में सदा श्री कृष्ण जी का वास रहता है,
क्योंकि राधा जी कृष्ण की आराध्या हैं।
अब हम राधा रानी को तुलसी दल समर्पित करेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा शहद राधा रानी को चटाएंगे। इसके बाद गणेश जी को कलावा और सिंदूर समर्पित करेंगे। सभी को हम पुनः चंदन का तिलक लगाएंगे। अब हम भोग प्रसाद समर्पित करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ दूध में थोड़ा सा मिश्री डालकर राधा रानी को समर्पित किया है। इसके बाद माखन मिश्री, मेवे का हलवा तथा पंचमेवा मैंने भोग के रूप में राधा रानी को समर्पित किया है। साथ में मैंने एक ग्लास शुद्ध जल भी
राधा रानी को समर्पित किया है। और मौसम के अनुरूप आपके पास जो भी फल हैं उनको आप राधा रानी को समर्पित करें। यहाँ मैंने सेब समर्पित किया है।
आप चाहे तो आज के दिन आप उन्हें छप्पन भोग भी लगा सकते हैं। ये नहीं कर सकते तो अष्टमी तिथि है तो कम से कम आठ तरह के भोग जरूर बनाएं। अरबी की सब्जी राधा रानी को सबसे ज़्यादा पसंद है। इन सब के अलावा आप हलवा, पूड़ी, खीर का भी भोग राधा रानी को लगा सकते हैं। सभी भोग में तुलसी पत्ती डालना ना भूलें। आज राधा रानी का प्राकट्य उत्सव है तो हो सके तो राधा रानी को आज कोई गिफ्ट जरूर से दें। राधा रानी को पान का बीड़ा अत्यंत प्रिय है तो हो सके आज के दिन आप उन्हें पान का बीड़ा जरूर से समर्पित करें। अब हम किशोरी जी की आरती करेंगे।
और आरती के बाद दक्षिणा के स्वरूप में हम थोड़े द्रव्य भी चढ़ाएंगे। अब हम हाथ जोड़ के राधा रानी से प्रार्थना करेंगे कि राधा रानी हम पर अपनी कृपा बनाए रखें और हमारे जीवन में आने वाले कष्टों को दूर रखें, हमें साहस धैर्य प्रदान करें और पूजा में हुई गलतियों के लिए हम उनसे क्षमा प्रार्थना भी करेंगे। अपनी विशेष मनोकामना पूर्ति के लिए Radha ashtami के दिन से लगातार 21 दिन तक राधा चालीसा का पाठ करना चाहिए। या चालीसा का पाठ यदि आप सुबह से कर रहे हैं तो प्रतिदिन आपको सुबह करनी चाहिए, यदि आप शाम को कर रहे हैं तो ये पाठ आपको शाम करना चाहिए। इस तरह से राधा चालीसा का 21 दिन तक पाठ करने से हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो ये रही Radha ashtami की सरल पूजा विधि। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई यह जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।